नमस्कार, मैं मुरली मनोहर गोस्वामी आप सभी का Digit Classes में स्वागत करता हूं। आज हम लोग अध्ययन करेंगे अष्टम वर्ग का गणित एक्सरसाइज 8.1। इस एक्सरसाइज का एक वीडियो मैं आप लोगों को पूर्व में बतला चुका हूं। जो छात्र छात्रा उस वीडियो को नहीं देखे होंगे अवश्य देख लेंगे। उसके बाद जो मैं आज बतलाने जा रहा हूं उसे समझने में सुविधा होगी और आप बहुत अच्छे ढंग से समझ पाएंगे। एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 2, किसी संख्या के दुगने में 8 जोड़ने पर 32 प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। इस टाइप का जो भी प्रश्न होता है उसमें आप लोगों को सबसे पहले क्वेश्चन को बहुत अच्छे ढंग से समझना होगा। क्वेश्चन में देखिए क्या बोला जा रहा है, किसी संख्या के दुगने में 8 जोड़ने पर 32 प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे पहले आपको संख्या मान लेना होगा, माना कि अभीष्ट संख्या बराबर x, इसलिए प्रश्नानुसार प्रश्न में क्या बोला जा रहा है इस पर ध्यान देना है। किसी संख्या के दुगने में, मैं संख्या x माना हूं और प्रश्न में बोला जा रहा है कि किसी संख्या के दुगने में, संख्या x है तो संख्या x का दुगना क्या होगा, 2x। किसी संख्या के दुगने में 8 जोड़ने पर, इसमें 8 जोड़ दें, 32 प्राप्त होता है, इज इक्वल टू 32। इसके बाद इसे आप केवल सॉल्व कर दें, implies 2x is equal to 32। 8 को बराबर के जब दाहिनी ओर भेजा जाएगा तो प्लस उल्टा minus eight implies two x is equal to thirty two में से 8 घटाने के बाद 24 आएगा, implies x is equal to 24 बटा 2। X का वैल्यू 12 आ गया।
अतः अभीष्ट संख्या x बराबर 12 होगा आंसर। अब आपको चेक करना है कि यह प्रश्न आपने बनाया है या सही है या गलत है। इसे आप इस तरीका से चेक करेंगे। X का वैल्यू इस समीकरण में बैठाएंगे, जैसे two x plus eight is equal to thirty two. X की जगह पर बैठाना है ट्वेल्व। दो को ट्वेल्व से गुना करने के बाद twenty four, twenty four plus eight is equal to thirty two. यदि इस समीकरण में x का वैल्यू बैठाने के बाद बराबर के बाईं ओर और दाहिनी ओर दोनों वैल्यू बराबर हो जाता है, इसका मतलब है कि आपका जो आंसर आया है वह सही है। किसी बुक में आंसर देखने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आप खुद स्वयं चेक कर लेंगे कि आपने जो बनाया है वह आंसर सही है। यदि आप परीक्षा में बना रहे हैं और आप चेक कर लिए कि आंसर सही है, तो आप उसी समय एश्योर हो जाएंगे कि मुझे इस प्रश्न में फुल मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन मैं आपके लिए सॉल्व करता हूँ। क्वेश्चन नंबर तीन में किसी संख्या के एक तिहाई में पाँच बटा दो घटाने पर तीन बटा दो प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन में भी सबसे पहले आपको वह संख्या मान लेना होगा। माना कि अभीष्ट संख्या बराबर x, x, इसलिए प्रश्नानुसार प्रश्न में क्या कहा जा रहा है, किसी संख्या के एक तिहाई में, मैं संख्या माना हूं x, क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि किसी संख्या के एक तिहाई में, संख्या x, तो x का एक तिहाई होगा x बटा तीन। पाँच बटा दो घटाने पर इसमें माइनस कर दें पाँच बटा दो, तीन बटा दो प्राप्त होता है, अर्थात बराबर के बाद तीन बटा दो लिखना होगा। यदि आप क्वेश्चन को अच्छे ढंग से समझकर इस समीकरण को अच्छे ढंग से लिख लेते हैं तब समझ जाएं कि आपका आधा सॉल्यूशन हो गया। इसके बाद बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है, इसके बाद आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। इम्प्लाइज जैसे देख लें, एक्स बटा तीन बराबर के बाद तीन बटा दो माइनस पाँच बटा दो को बराबर के दाहिनी ओर भेजा जाएगा तो प्लस पाँच बटा दो, दो और दो का एलसीएम दो, यहाँ तीन होगा और यहाँ पर पाँच। इम्प्लाइज एक्स बटा तीन बराबर पाँच और तीन आठ बटा दो। इस कंडीशन में आपको तिर्यक गुना करना होगा। तिर्यक गुना करने पर, तिर्यक गुना करने के लिए क्या करना होगा, x को दो से गुना करना होगा तो टू एक्स बराबर तीन को आठ से गुना करना होगा, तीन गुना आठ, इम्प्लाइज x बराबर तीन गुना आठ बटा दो। X के साथ जो संख्या होता है वह नीचे लिखना होगा, दो एकम दो, दो चौके आठ, चार तिया बारह। अतः संख्या बराबर बारह। यह आंसर हो गया। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आप लोगों ने धैर्य के साथ वीडियो को देखा और इस प्रश्न को अच्छे ढंग से समझा, इसके लिए मैनी मैनी thanks. जय हिंद।